इस वक्ती बड़ी खबर कुसर्क के सीमा एक शेत्र में रूसी हमला हो रहा है। रूस ने युक्रेणी टैंक को तबाह कर दिया है। घातक ड्रोन से रूस ने बड़ा हमला किया। तो सेना पर युक्रेन की जहां युक्रेन की सेना पहुंचे कुसर्प में आप कुसर्प में रूस भी हमले कर रहा है युक्रेन की सेना पर ड्रोन से हमला किया गया और टैंक को नश्ट कर दिया गया है युक्रेन के लेकि किस तरह से तस्वीरे सामने आई है रूस की सेना ने ड्रोन के जर्ये यूकरेन के टांक को तबाख किया और अब बात दूसरे युद्ध के मैदान की इस्राइल पर बड़ा हमला कर सकता है हिजबुल्ला एरान के पहले हिजबुल्ला कर सकता है ये बड़ा हमला फुआत के हत्या का बदला लेना चाहता है हिजबुला और इस वज़ों से हिजबुला की तरफ से बड़ा हमला हो सकता है लिवनान के बेरूत में मारा गया था फुआत चुक और उसके बाद से हिजबुला लगा तारे कह रहा है कि वो इसका बदला लेगा इस्राइली अधिकारियों के हवाले से बड़ी खबर सामने आई है कि एरान से पहले हिजबुल्ला की तरफ से बड़ा हमला किया जा सकता है और अब जान लेते हैं एक और इरान लगातार इस्राइल पर हमले की धमकी दे रहा है दूसरी तरफ अचानक हिजबुल्ला के हमले की आशंग का क्यों मंडराने लगी है तो वज़ा है इस्राइली स्ट्राइक में मारा गया हमास कमांडर फुआद आपको बता दें कि फुआद हिजबुल्ला का बड़ा सेने कमांडर था जिसे हिजबुल्ला प्रमुक नस्राइला का खरीबी भी माना जाता था वहीं हमले के तरीके की बात करें तो माना ये जा रहा है कि हिजबुल्ला चेताबनी नहीं नहीं देगआ बलकि सीधे वधुवन सक्थ हमला करेगा अरब में बड़े युद्ध के आसार बढ़ने लगे हैं इरान ने एक बार फिर से अल्टिमेटम दिया है कि अगले 48 घंटे में इसराइल पर वो हमला करेगा दरअसल इरान के इस होसले की वज़ा रूस और चीन का साथ आना है रूस ने लॉंग रेंज और मीडियम रेंज मिसाइल की बड़ी खेप इरान भेज दी है जिसका इस्तेमाल इरान इसराइल पर हमले में कर सकता है जिस खत्रे का अंदेशा यूएन ने जताया था वो खत्रा नस्दीक आता जा रहा है जिस खत्रे को लेकर अमेरिका इरान पर अंकुष लगा रहा था वो खत्रा अब पूरे अरब पर मनड़ा रहा है वो खत्रा न्यूकलियर अटाक का है पेंटेगन और मौसाद ने एलिट जारी किया है कि एरान परमारू हत्यार का इस्तिमाल कर सकता है अभी तक अमेरिका ये मान कर चल रहा था कि एरान परमारू हत्यार बनाने के बेहद करीब है पेंटरगन की ताजा रिपोर्ट में ये सामने आया है कि एरान परमाडू हत्यारों का इस्तेमाल करने में देर नहीं करेगा तो क्या एरान ने परमाडू हत्यार बना लिये हैं? अगर ऐसा है तो अरब को परमाडू विनाश से कोई नहीं बचा सकता क्योंकि एक बार इरान ने परमाडू विकल्ब का इस्तेमाल किया तो अमेरिका इस्राइल पलटवार जरूर करेंगे जो बेहत भयानक हो सकता है तबाही हिरोशिमा नागा साकी से भी ज्यादा हो सकती है लेकिन इस बार शक्ती संतोलन के लिए रूस और चीन इरान के साथ है इसलिए अमेरिका हर कदम फोग फोग कर उठा रहा है अला कि पेंदेगन की रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि रूस और इरान मिलकर अरब में कुछ बड़ा करने वाले हैं इसके पीछे की वज़े जानिये रूस ने इरान को लॉंग रेंज मिजायल सप्लाई की है इसके अलावा टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन भी भेजे है जबकि चीन भी सैने मदद भेजनी की तैयारी में है इरान ने मिलिटरी एक्सेसाइज शिरू कर दी है इरान ने अगले 48 घंटे का नो टाम जारी कर दिया है अमेरिका सतर्क है उसने इरान की 48 घंटे में हमले की धमकी को गमभीरता से लिया है इसके लिए इसराइल में हाई इलर्ट जारी करने को कहा है साथी ईराग सीरिया में अपने सेनेट हिकाने भी वार रेडी कर दिये हैं जैसे ही इरान ने 48 गंटे का नो टायम जारी किया वैसे ही इसराइल ने भी हाई अलर्ड जारी कर दिया इरानी मिसाइल मुव्मेंट पर अमेरिका नजर रख रहा है सेटलाइट के जरीए इसकी जासूसी की जा रही है जोसे हमला होने की स्थिति में पोर्टिबल बंकर को दूसरी जगा पर शिट किया जा सके मोबाइल पोटिबल बंकर के अलावा डेजर्ट अटमी बंकर भी बनाए हैं, जो हर तरह के हमले जेल सकते हैं। वैसे भी इस्राइल की पूरी कैबनेट तेल अवीव से यरुशलम अटमी बंकर में शिफ्ट की जा चुकी है। वही से युद्द से जोड़े सारे फैसले लिये जा रहे हैं। इसमें रूस और चीन का भी इंपट लिया जा रहा है। सिर्फ 24 घंडे पहले ही तेहरान में रूसी NSA और पूर्व रक्षा बंत्री सरगई शोईगो माजूद थे। इसके बाद एक और खेप इरान के लिए रवाना हुए। रूस से इरान को अटमी मिजाईल और दूसरी हत्यार पहुँचने शुरू हो गए है। रूस से भारी मात्रा में डिफिन्स सिस्टम भी तेहरान पहुचे हैं जिनने इरान अपने परमारू ठेकानों पर लगा रहा है। दूसरी और रूसी सकंदर जैसी एक्टमी मिजाईल पहुचने के बाद इसराइल वार रेडी मोड में आ चुका है। अमले से बचने के लिए सडकों पर पंकर कैपसूल रखे जा रहे है। डिफरन्स सिस्टम को इरान ने अपने परमारू ठेकानों पर तैनाद किया है। इससे साबित हो रहा है कि इरान को भी सबसे ज्यादा खत्रा परमारू ठेकानों पर अटैक को लेकर है। रूस ने जिन मिज़ालों के खेम भेजी है उनके बारे में जान लीजे। पहली मिज़ाल है इसकंदर जिसकी रेंज 500 किलोमीटर है और स्पीड 7000 किलोमीटर प्रती घंटे है। इसकंदर मिज़ाल सिस्टम के अलावा मॉर्मांस्क बीएंज सिस्टम भी रूस ने भेजा है। साथी S300 डिफरन सिस्टम भी इरान पहुँच गए है। इसराइल पर संभावित खत्रे को देखते हुए अमेरिका ने एक और समुद्री बेड़ा भूमध्य सागर में भेजा है। जबकि पहले वो बारा वार्शिप भूमध्य सागर से लेकर फारस की खाड़ी तक लगा चुका है। अब इसराइल की सुरक्षा के लिए दूसरे नेटो देश भी आगे आए हैं। ब्रितन ने भी एक समुद्री फ्लीट इसराइल के पास तैनात करने के लिए भेज़ दी है। इस बीच इसराइल की तरफ से कहा गया है हमें खत्रे का अंदाजा है। अगर हमें इंपट मिलता है कि एरान हमला जरूर करेगा तो हम इंतजार नहीं करेंगे। यानि इसराइल सुरक्षा के साथ आकरमन के लिए भी तैयार है। इसके लिए योफ गैलन्ट ने पेंटेगन से भी बात कर ली है। इस बीच एरान ने खुद के डेवलप किये दिफेंस सिस्टम भी तैयनाद कर दिये हैं। जिनमें 9-day shot range difference system है अर्मान anti-ballistic missile system है अजारा कश एर difference system भी तैनाथ है बावर 373 long range difference system सेने ठेकानों के सुरक्षा में लगाया गया है कुल मिलाकर दोनों तरफ से जबरदस तयारी है दोनों तरफ से धमकिया दी जा रही है लेकिन इरान को लेकर अमेरिका ने साफ कर दिया है कि वो अगर हमला करेगा तो बेहत विद्वन सकोगा यानि अरब से ऐसी बारुदी आंधी की शिर्वात हो सकती है जिसमें पूरा येरोप खिर सकता है येरो रिपोर्ट, टीवी नाइन, भारत विश